याना में कांगरिस पार्टी सरकार में आती दिख रही है और जम्मो कुश्मीर में MC और कांगरिस को बढ़ा से क्या उत्तर भारत में कांगरिस पार्टी कम बैक कर देए देखें सबसे पहली बात तो यह है कि प्रधान मंत्री मोदी जी अब विधान सबा चुनाव में अब फैक्टर नहीं रहे एक समय ऐसा था कि प्रधान मंत्री मोदी जी दिल्ली के MCD एलेक्शन के प्रचार में भी निकलते थे लेकिन आज वो एक liability बन गए है क्योंकि उनके आर्थिक नीतियों के कारण सब जगा बेरोजगारी और महंगाई की समस्या बढ़ चुकी है और इसलिए ये सिर्फ एक एक विधान सबा का चुनाव या सिर्फ भारत के एक अंग या उत्तर भारत का ये एक प्रमान नहीं है पूरे भारत में विधान सबा चुनाव में प्रधान मंत्री मोदी जी अफैक्टर नहीं रहे और इनकी जो डबल इंजिन की सरकार कभी पटरी पे थी ही नहीं हमेशा ये लोगों के खिलाफ और बड़े उद्योगपुती के साथ ये काम करते गए और इसलिए सिर्फ खार्याना तक नहीं आने वाले चुनावों में भी आपको कॉंग्रेस का परच्छा कॉंग्रेस का जंडा लहराते हुए देखेगा